दोस्तों सी एच ओ के आठ सौ पैंसठ पदों पे भर्ती निकल के आ चुकी है, ठीक है। 865 वैकेंसीज हैं टोटल झारखंड में निकली हुई और इसमें सैलरी आपको पच्चीस हज़ार रुपया दिया जाएगा, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ और इसके बारे में अभी हम लोग डिटेल में बात करने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए सबसे फर्स्ट ऑफ ऑल कि यह वैकेंसीज आपका गवर्नमेंट ऑफ झारखंड के थ्रू दिया जा रहा है, ठीक है। रूरल जो झारखंड रूरल हेल्थ मिशन है, झारखंड ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन, इसके तहत नेशनल हेल्थ मिशन के ही एक पार्ट्स में, ठीक है। और इसमें सी एच ओ यानी कि community health officer की आठ सौ पैंसठ पदों पे भर्ती होगी। चलिए जान लेते हैं और डिटेल में थोड़ा सा। देखिए सबसे फर्स्ट सैलरी पच्चीस हज़ार मिलेगा आपको और ये आपका कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे है, ठीक है, कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे। और यहाँ पे community health officer है सी एच ओ की आठ सौ पैंसठ पोस्ट, जिसमें जनरल से आपके एक सौ सोलह पोस्ट हैं, ई डब्ल्यू एस से एटी सिक्स, एस टी से दो सौ तिरसठ, एस सी से दो सौ तिहत्तर, सबसे ज़्यादा एस टी और एस सी में है। बी सी वन से फिफ्टी नाइन और बी सी टू से सिक्सटी एट सीटें हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पे बोला गया है कि Jharkhand rural health mission society invite application, ठीक है, और किसके लिए, तो प्रोवाइडिंग कॉन्ट्रैक्चुअल है। परमानेंट एक वैकेंसी होता है जो आपको गवर्नमेंट अपने पूरा सब साठ साल तक रख लेती है, और एक होता है कॉन्ट्रैक्ट बेसिस यानी कि अनुबंध के आधार पे आपको कुछ महीने में दिया जाएगा। तो देखिए पच्चीस हज़ार रुपये आपको यहाँ पे मंथली दिया जाएगा। अब क्वालिफिकेशन क्या चाहिए इस फॉर्म को फिलअप करने का, तो देखिए बोला गया है कि आप बीएससी नर्सिंग हो या फिर पोस्ट बेसिक हो, किसी भी यूनिवर्सिटी से पास, और आपका जो पासिंग ईयर है वह सोलह से बीस के बीच में होना चाहिए, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस इन तक, ठीक है। देखिए यहाँ पे बोल दिया गया है कि करिकुलम एंड पास्ट इन और आफ्टर एकेडमिक ईयर 2016 टू 2020, ठीक है, इसी के बीच में आप होने चाहिए, इसके बाद और इसके पहले नहीं लिया जाएगा। आगे देख लेते हैं, तो फिर यहाँ पे कुछ आपको और भी चीज़ें दी गई हैं सैलरी के बारे में, कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं कि यहाँ पे आपको जो सैलरी दी जाएगी पच्चीस हज़ार है, प्लस आप एक्स्ट्रा जो है यहाँ पे पंद्रह हज़ार तक कमा सकते हैं, ठीक है, मतलब चालीस हज़ार तक आप कमा सकते हैं। अगर आपको एक्स्ट्रा काम करवाया जाएगा तो आपको उसके बदले एक्स्ट्रा पैसा भी दिया जाएगा। मेरी एक फ्रेंड है, वो भी सी एच ओ पे सिलेक्टेड है और आराम से रह रही है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होता इसमें, आराम से जाती है, काम करती है, आती है, मतलब थोड़ी आलसी लेजी टाइप्स की हो गई है, कोरी हो गई है। <laughs> बोलता भी हूँ मैं उसको कि तुम लोग यार काम भी नहीं करते हो और पच्चीस हज़ार रुपया उठा लेते हो। चलिए जो भी है, आप लोग ऐसा मत कीजिएगा, काम कीजिएगा थोड़ा सा। उसको कलेक्शन लेना भी यहाँ तक से सही से भूल गई है। मैंने एक दिन बोला था कि ब्लड सैंपल कलेक्ट कर दीजिए तो मेरा थोड़ा सा चेक करना है हीमोग्लोबिन, तो वो बोल रही है हमको शायद भूल गए हैं।
ऐसा नहीं करना है, ठीक है। सी एच ओ बन रहे हैं, कम से कम थोड़ा सा आपको देखना पड़ेगा। एज लिमिट देखिए, तो यहाँ पे एज लिमिट मिनिमम 21 ईयर और मैक्सिमम जो है आपका होना चाहिए 35 साल। किसके? तो जनरल कोटा से बी सी वन और बी सी टू के लिए सैंतीस साल, फीमेल अनरिजर्व बी सी वन और बी सी टू, ठीक है, इन सभी के लिए अड़तीस साल, S T S C male या फीमेल चालीस साल तक यहाँ पे अप्लाई कर सकेंगे। और आपकी एज की जो काउंटिंग है फर्स्ट जनवरी 2024 के अकॉर्डिंग किया जाएगा। कब? फर्स्ट जनवरी 2024 के अकॉर्डिंग किया जाएगा आपकी एज की काउंटिंग, ठीक है। और अगर कोई शारीरिक रूप से विकलांग कैंडिडेट है, यानी कि फिजिकली हैंडीकैप्ड पीएच पर्सन है, तो उसको पाँच साल की एक्स्ट्रा छूट दिया जाएगा, ठीक है, आप जिस भी कोटा से हैं। अब देख लेते हैं, तो ये तो हो गई सारी चीज़ें। अब अप्लाई कैसे करना होगा वो चीज़ जान लेते हैं, ठीक है। चलिए देख लेते हैं अप्लाई करना और यहाँ पे लास्ट डेट, तो ये हो गया। देखिए यहाँ पे बोला गया है कि आपका फॉर्म जो अप्लाई होगा वह पंद्रह फरवरी से स्टार्ट हो जाएगा और लास्ट डेट रहेगा सोलह मार्च तक, ठीक है। अप्लाई कैसे करना है नेक्स्ट वीडियो में हम आपको बता देंगे। SAGAR SAW चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें, या मेरे खुद के नाम पे रखा गया है, ठीक है, क्योंकि मेरे दो चैनल थे और मैं फर्स्ट चैनल को ज्ञान सागर के नाम से रखा हूँ, जिसमें हमारे एकेडमिक वीडियोस आती हैं, ठीक है, ग्रेजुएट लेवल पे और पोस्ट ग्रेजुएट लेवल पे। और इस पे मैं केवल और केवल वैकेंसीज का ही अपडेट देता हूँ, स्पेशली झारखंड से जुड़ा जो होता है, ठीक है। तो आप नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बता दूंगा, सोलह मार्च लास्ट डेट है, सोलह मार्च 2024। अगर किसी को अप्लाई करना है, कोई आपके रिलेशन में, कोई फैमिली मेम्बर में हो जो कि बीएससी नर्सिंग या पोस्ट बेसिक कर चुका है, तो उन तक इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। बाकी PDF का लिंक मैं वीडियो का डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल कर दूंगा, वहां से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। Thank you, all the best, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टेक केयर।